पर मेरे एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट में आ, शनि का बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है।
लेकिन लोगों की जिंदगी में शनि दोबारा सात साल तक नहीं आता है, पर तुम्हारी कुंडली में अभी अभी कुछ ही क्षणों में प्रकट होने वाला है।
लो हो गया प्रकट। मैनू नहीं पहचानिया। सनी सनी, जिन्हें समझ नहीं आया कि मैं दोबारा कैसे आया हूँ, वो इसके ऊपर मेरी पहली वीडियो देख सकते हैं। Ranveer Allahabadia को शॉर्ट में हम राजा बाबू कहेंगे। राजा बाबू एक कैरेक्टर है जो कि इतना प्रिविलेज्ड है कि उसे अपने प्रिविलेज का होश ही नहीं है। पता नहीं क्यों मगर मुझे इस बंदे से कुछ ऐसी वाइब्स आती हैं। अब इसे राजा बाबू कहा है तो इसके फैंस को नंदू कह लेते हैं और बाकी की तारीफ आप नंदू से ही सुनो।
ये सब तस्वीरें?
ये भी हमारे राजा बाबू की है, आइए नजदीक से देखिए।
खाना बनाने से लेकर बॉडी बनाने तक, करियर बनाने से लेकर लड़की पटाने तक, राजा बाबू को हर चीज़ का ज्ञान है। बाकी सबका पता नहीं, लेकिन इसे लोगों को बनाने का ज्ञान ज़रूर है। ये सारा कंटेंट बनाते हुए भाई साहब स्पिरिचुअलिटी के रास्ते रिलीजन में जा घुसे और फिर ढेर सारी गंद मचाने के साथ साथ नास्तिकों के ऊपर टिप्पणी भी करने लगे।
Why do you think atheism exists as a concept? You know, rejecting this idea of a higher power or a god or the universe, where too many people think too kind of outward. They don't, honestly, they don't value anything other than themselves. Where's this idea come from?
अब इतनी ज़ोर से याद करोगे तो प्रभु दर्शन दे ही देंगे ना। ये एस्ट्रल ट्रैवल कर चुका है, इस पर ब्लैक मैजिक हो चुका है, इसका भूतों से भी सामना हो चुका है। मतलब दुनिया का ऐसा कौन सा खटकर्म है जो उसके साथ नहीं हुआ है।
बहुत कुछ बातें करनी है आपसे।
कुछ देखेंगे, कुछ देखेंगे, कुछ दिखाऊंगा, कुछ कुछ महसूस कराऊंगा।
ओके, ठीक है, क्या देखा? Okay, I understand, I understand.
By the way, Raja Babu नाम रखने से याद आया कि यूट्यूब पर अब अगर बागा बॉय सर्च करो तो रियल वाले के साथ हमारा वाला भी दिखता है। मगर ये कहानी है राजा बाबू की, जो बचपन में अपने आसपास वालों से इन्फ्लुएंस होकर एथीस्ट बन गया था,
ये Beer Biceps बचपन में नास्तिक था, एथियस्ट था।
क्योंकि उसे लगता था कि एथीस्ट होना बहुत ही कूल होता है।
कूल बनने के लिए ये मैं कहता था कि I don't believe in God, मैं भगवान में विश्वास नहीं रखता। क्यों कूल बनने के लिए? क्योंकि मेरे आसपास के लोग कहते थे कि वो एथियस्ट है, इसलिए मुझे लगा हाँ मैं भी एथियस्ट हूँ।
अब उसका ये बचपना तो ज़्यादा दिन नहीं चला, लेकिन उसको लगता तो सही ही था। I mean atheist community में हैं ही इतने कूल और बैड एस लोग कि किसी को भी इसका पार्ट बनना कूल ही लगेगा। मगर atheism कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। एथिस्ट बनने के लिए
गर्दन और इरादे दोनों मजबूत होने चाहिए।
लेकिन आपके इरादों का बेस अगर मजबूत रैशनैलिटी की जगह खोखले स्वैग से भरा है तो आपके भ्रम का महल भी ऐसे ही गिरेगा जैसे इसका गिरा है। सच में एथिस्ट बनना और बने रहना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि जो लोग बस कूल बनने के लिए एथिस्ट बने हैं उन्हें तो लाइफ के किसी भी छोटे मोटे इंसिडेंट में भगवान याद आ ही जाएंगे, जैसे हमारे राजा बाबू को याद आ गए।
And I sat down And prayed. And my atheism died there. <laughs>
Ranveer के नास्तिक से आस्तिक बनने का किस्सा उसने एक पॉडकास्ट में सुनाया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। किस्सा कुछ ऐसा है कि हमारा सो कॉल्ड एथीस्ट भाई एक बार बस में ट्रैवल कर रहा था और बस का हो गया एक्सीडेंट, जिसमें रणवीर को छोड़कर बाकी सभी लोगों को अलग अलग तरीके की चोटें आई, मगर रणवीर को एक स्क्रैच तक नहीं आया। इवन उसे बीच एक्सीडेंट में हनुमान जी की तस्वीर भी दिखाई दी और फिर बस से उतर के उसे ढाबे पर भी हनुमान जी की तस्वीर दिखाई दी। और इसी के साथ नास्तिकता से रणवीर का रिश्ता हुआ खत्म और वो जाकर बैठ गया आस्तिकता की गोदी में। आई मीन लिटरली वो रिलीजन की गोदी में जाकर बैठ गया है। खैर अभी तो धर्म और सत्ता की गोदी में जो भी बैठे हैं उनकी ऐशी चल रही है।
थोड़ी मर्यादा रखिए।
सबसे पहले इसके नास्तिक से आस्तिक बनने के किस्से को डिकोड करते हैं। भगवान आस्तिकों को छोड़कर इस नास्तिक को क्यों बचाएंगे? और ऑफ कोर्स इसे नास्तिक से आस्तिक बनाने के लिए भगवान एक पूरी बस का एक्सीडेंट तो नहीं ही करवाएंगे। अच्छा, हो सकता है वो किसी दूसरे रिलीजन के हों
बजरंगबली मदद करेंगे ना?
या उसी रिलीजन के दूसरे गॉड को मानते हो, तो उस गॉड ने भी उन्हें क्यों नहीं बचाया? ए, बाकियों के गॉड रणवीर के गॉड के जितने पावरफुल नहीं थे। बी, बाकियों के गॉड को एक्सीडेंट का पता ही नहीं था। सी, बाकियों के गॉड ने ही एक्सीडेंट करवाया था। डी, बाकियों के गॉड उन्हें बचा सकने में असक्षम थे। एलेक्सा, इनका टाइम शुरू होता है अब।
समय रात के चार बजने में तीन मिनट हैं।
चॉप। और एक और बात,
इस गेम में कोई लाइफलाइन नहीं होगी सर।
रणवीर को एक स्क्रैच तक नहीं आया तो वो नास्तिक से आस्तिक बन गया। इस लॉजिक के हिसाब से तो उस बस एक्सीडेंट में जितनों को भी चोटें आई हैं उन्हें आस्तिक से नास्तिक बन जाना चाहिए। ये क्लासिक केस है I found God during the most vulnerable time का, क्योंकि आपके वल्नरेबल टाइम में ही सबसे ज़्यादा चांस होते हैं आपके मैनिपुलेट होने के। जब आप बहुत डर जाते हैं या बहुत बीमार होते हैं या बहुत टाइम से भूखे प्यासे होते हैं तो आपको हेलुसिनेशंस होने लगते हैं, आपको भ्रम होने लगता है, आपका मानसिक संतुलन बिगड़ जाता है, आप अजीबोगरीब बातें करते हैं, आपका दिमाग ठीक से काम नहीं करता, क्योंकि तब आप सबसे ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं। एक वल्नरेबल इंसिडेंट से अगर आप नास्तिक से आस्तिक हुए हैं तो इसका मतलब यही कि आप नास्तिक थे ही नहीं, आप बस कूल बनने के लिए नास्तिकता का बैज लगाकर घूम रहे थे। People often say there is no atheist in falling plane. Plane fly and fall according to the laws of physics. So actually there is no God who listens to the prayer coming out of falling plane. Recently Odisha में एक बहुत बड़ा ट्रेन एक्सीडेंट हुआ जिसमें करीब 280 लोगों की जान गई और हज़ार से ज़्यादा लोग घायल हुए। अब इस पर क्या एक्सप्लेनेशन होगा राजा बाबू? किसके गॉड ने किसको बचाया और किसके गॉड ने उसकी हेल्प नहीं की? मुझे कोई गॉड नहीं दिखे किसी को बचाते हुए, मुझे इंसान दिखे इंसानों को बचाते हुए। इस इमेजिनरी फ्रेंड के साथ कॉन्ट्राडिक्शन यही है कि बचा तो वही रहा है लेकिन मरवा कौन रहा है पता नहीं। इस अनंत विशालकाय ब्रह्मांड में ये भ्रम रखना बेवकूफ़ी है कि कोई पर्सनली आपका ध्यान रख रहा है। एक पैंडमिक आता है और लाखों लोग ऐसे ही मर जाते हैं। एक अर्थक्वेक आता है और हज़ारों लोग ऐसे ही खत्म हो जाते हैं। एक एस्टेरॉयड आता है और हज़ारों प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं। एटॉमिक बॉम्ब, हिरोशिमा नागासाकी। ये ब्रह्मांड कुदरत के नियमों पर चलता है, किसी के भगवान या किसी की आस्था से नहीं। मगर भगवान और लोगों की आस्था के सहारे हमारे राजा बाबू का चैनल बहुत बढ़िया चल रहा है।
So he said, here, like this. Then he did like this. Then he produced one Rudraksh. And he said, ये मैंने <laughs> then he,
A Rudraksh got created out of thin air.
and it's
Hmm, amazing यार, ये कैसे कर सकता है कोई, ये कैसे कर सकता है कोई?
Like, what just happened here? <laughs>
देखो मैजिक ट्रिक परफॉर्म करना गलत बात नहीं है, वो तो बहुत अच्छा आर्ट फॉर्म है, लेकिन उसके साथ ये बकवास करना गलत बात है।
this Rudraksh is not produced from thin air. Let me put it. It's somewhere. But I have agencies which can bring them here. That is different.
गुरुजी आपके एक्सटर्नल एजेंसी से बोलकर कोहिनूर हीरा भारत क्यों नहीं ले आते हैं? क्या पासपोर्ट नहीं है उनके? अच्छा ठीक है। हमारे राजा बाबू का चैनल फिलहाल चार चीज़ों पर चल रहा है, सुपरस्टिशंस, सूडो साइंस, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज और रिलीजन। रिलीजन के नाम पर तो जहाँ सरकारी चल रही है वहाँ चैनल क्यों ना चले।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
और सिर्फ राजा बाबू ऐसा नहीं कर रहा है, जैसे ही लोगों को पता चला है कि इंडिया में रिलीजन के नाम पर वोट्स ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर नोट्स भी छाप सकते हैं, वैसे ही ऐसे लोगों ने अपने कंटेंट में रिलीजन मिक्स करके बेचना शुरू कर दिया। इस तरह भीख मांगते हुए अपने टाइटल में भगवान के नाम पे दे दे बाबा लिखना भूल जाते हैं, लेकिन काम तो वो यही कर रहे हैं। लास्ट वीडियो की तरह इस वीडियो में मैंने उसके घिसे पिटे क्लेम्स को डिबंक नहीं किया है, बिकॉज नाउ आई बिलीव कि
एक एक पत्ता तोड़ने जाओ तो टाइम लगेगा, उसे तो जड़ से उखाड़ना होगा।
वैसे भी मैं इसके हर एक क्लेम को डिबंक करने लगा तो गेम ऑफ थ्रोन्स से ही बड़ी एक शिट ऑफ रणवीर सीरीज बन सकती है। और मैं इसके कंटेंट पे रिएक्ट भी कैसे करूं, क्योंकि अब ज़्यादातर वीडियोस में तो ये किसी न किसी को सामने बैठाकर बकवास कर रहा है और बकवास सुन भी रहा है।
तो आप अगर लाइफ में कुछ नहीं कर रहे हो ना, घूम रहे हो, तो ये आप नास्तिक होते हो, मुझे ऐसा लगता है। ऐसा नहीं है।
I think सच है।
ऐसी बात है, कोई मेरे चैनल पर आकर कह दे तो मैं सीधा ये जवाब दूं।
आप हमारे मेहमान हैं, आइए जाइए हवा खाइए। जूते खाने वाली बात क्यों करते हैं?
जूते से मेरा मतलब आर्ग्यूमेंट वाला जूता, मुझे पता है वो यूएफसी फाइटर है। और देखो फाइट में तो लगती रहती हैं छोटे सर वगैरह पर, तो वो शायद भूल गया है या उसे पता नहीं है कि कितने सारे सक्सेसफुल लोग एथिस्ट हैं। इससे याद आया, इंडियन एथिस्ट का पार्ट टू आने वाला है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में अपने फेवरेट इंडियन एथिस्ट के नाम बताओ ताकि उन्हें मैं उस वीडियो में इंक्लूड कर सकूं।
कुछ भी बोलने से पहले खुद से तीन सवाल पूछिए। Is it true?
बाकी की दो बातें मुझे जाननी भी नहीं है। ये खुद की वीडियोस बनाते टाइम, यूट्यूब पर डालते टाइम खुद से पूछता है कि इज़ इट ट्रू। इसी की बात को मैं इसी पर अप्लाई करूं तो इसका आधा चैनल खाली हो जाएगा। ऐसे इन्फ्लुएंसर्स और ढोंगी बाबा में सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि ये गली नुक्कड़ की जगह सोशल मीडिया पर पाखंड फैला रहे हैं, लोगों को अंधविश्वास बेच रहे हैं, रिलीजियस सेंटिमेंट्स का फ़ायदा उठा रहे हैं, उन्हें बेवकूफ़ बनाकर पैसे कमा रहे हैं। खैर अब तो गली नुक्कड़ वाले बाबा भी यूट्यूबर्स बन चुके हैं और कुछ तो इंग्लिश में कंटेंट बनाते हैं।
जैसे गाली इंग्लिश में कूल लगती है, वैसे ही अंधविश्वास इंग्लिश में इंटेलेक्चुअल लगता है। हमारा राजा बाबू भी उसमें कोई कसर नहीं छोड़ रहा, बल्कि और चैनल्स बना रखे हैं, पूरी की पूरी टीम छोड़ रखी है। वो चीज़ें फैलाने के लिए जिन चीज़ों ने भारत की प्रोग्रेस को बरसों से जकड़े रखा है। और ये सब करते हुए भी ये दावा करते हैं इंडिया स्मार्टेस्ट पॉडकास्ट होने का। राजा बाबू और उसकी टीम करीब दो करोड़ लोगों तक डेली सुपरस्टिशन, सूडो साइंस और कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पहुंचा रहे हैं। पैसे और लालच के चक्कर में राजा बाबू इतना बीमार हो चुका है कि वो सही गलत, अच्छे बुरे में फ़र्क करना ही भूल गया है। ऑफ कोर्स इंडिया के करंट सिनेरियो में तुम रिलीजन में कुछ भी लपेट कर बेचो तो बिक ही जाएगा, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम अपना ईमान और ज़मीर ही बेच दो। खैर, बीमार है बेचारा, और बीमार इंसान को हेट्रेड नहीं देते, उसे कहते हैं गेट वेल सून। इस वीडियो का मैसेज आप लोगों तक पहुंच गया हो तो गेट वेल सून रणवीर लिखकर राजा बाबू तक भी पहुंचा देना। अब नीचे कमेंट सेक्शन में अपने राजा बाबू को डिफेंड करने उसके नंदू बंधु आते ही होंगे। देखो नंदू बंधु, छोड़ता तो मैं किसी रिलीजन या पॉलिटिकल पार्टी के अंधभक्त को भी नहीं हूँ, और तुम तो फिर भी राजा बाबू के नंदू हो, तो कमेंट्स में आकर मुझसे बकवास मत करना, क्योंकि तुमको तो फिर भी अपने भगवान को जवाब देना है, मुझे किसी को जवाब नहीं देना। मगर फ़िलहाल मुझे कहना है थैंक यू इस चैनल से जुड़े हर एक इंसान को, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट और प्यार की वजह से ये चैनल हो चुका है मोनेटाइज। सो अब आप मुझे उस थैंक्स बटन पर क्लिक करके भी सपोर्ट कर सकते हो। और मैंने हमेशा कोशिश की कि मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई दूं एज सून एज पॉसिबल, मगर अब इतने सारे कमेंट्स के चलते वो हो नहीं पा रहा है। स्टिल थोड़ा लेट ही सही, but I will reply to each and every comment. और तुम चाहते हो कि मुझे तुम्हारा कमेंट अलग से दिख जाए तो तुम इस चैनल की मेंबरशिप ले सकते हो, जो मैं जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। देखो, मुझे पता है कि बहुत गुस्सा आता है जब कोई अंधभक्त तनातनी टुन्नी या मुन्नी कमेंट्स में आकर बकवास करता है, बट प्लीज़ कोई किसी से झगड़ा नहीं करेगा मेरे सिवा। झगड़े से याद आया कि वैसे तो एस्ट्रोलॉजी एकदम बकवास चीज़ है, मगर उस पंडित ने एक बात बिल्कुल सही बोली कि रणवीर की कुंडली में शनि है जो बार बार आता रहेगा। आने वाली वीडियोस कुछ ऐसे लोगों पर है जिसे रणवीर जैसे लोग अपना भगवान मानते हैं, और मैं उन वीडियोस की प्रिपरेशन कर रहा हूँ। तो मुझे जाते जाते रणवीर और उसके जैसे लोगों से पूछना था कि आ,
तुम्हारे उस भगवान का खून तो बहता है ना।